हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब लोग बढ़िया हैं, भले चंगे हैं। मैं भी बढ़िया हूँ एंड आप लोगों से एक अपडेट शेयर करनी थी। मैंने इंस्टाग्राम पे एक नया पेज क्रिएट किया है, Kiran Shahpuri एकेडमी, और ये पेज स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए है जो टैरो सीखने में इंटरेस्टेड हैं, टैरो में अपना करियर बनाने में इंटरेस्टेड हैं। तो ज़रूर इस पेज को फॉलो करें क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें related and connected to learning tarot I will be sharing, exclusive tips, insights, upcoming workshop. इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए September 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि September मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आप क्या महसूस करेंगे, आप दोनों के बीच में September मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप September मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं September 2024 की Love Tarot Reading. चलिए Virgos, आप लोगों के लिए देखें कि September 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली September मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है शैडो वर्क, और ये कार्ड कहता है कि पीछे आपने खुद के ऊपर बहुत काम किया, यानी कि self love, self respect practice करी। हो सकता है कुछ इश्यूज आपके और आपके Partner के बीच में रहे या फिर पास्ट एक्सपीरियंसेस ऐसे थे कि आपको लगा कि भाई आप अपने ऊपर काम नहीं करेंगे तो फिर Relationship बेहतर नहीं होगा। तो सबसे पहले आपने अपने ऊपर फोकस करना चाहा, जिसकी वजह से आपको बहुत एक कॉन्फिडेंस भी आया होगा, बहुत ज़्यादा आपने अच्छा भी फील किया, एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट भी आपने महसूस किया होगा और इसी कॉन्फिडेंस के साथ आप इस Relationship में आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं इस Relationship में आगे बढ़ने के लिए, Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाने के लिए, वो आप लेते हुए दिख रहे हैं। और देखिए साथ ही साथ आपको ये भी फीलिंग हो सकती है कि भाई प्यार मोहब्बत बहुत अच्छी बात है, लेकिन सबसे पहली बात Partner के साथ अच्छी दोस्ती होनी चाहिए, एक अच्छी फ्रेंडशिप होनी चाहिए और एक स्ट्रॉन्ग Relationship का बेस ही अच्छी फ्रेंडशिप है, जहाँ पे सामने वाला जज ना करे, आप बिना सोचे समझे कुछ भी कह सकें। ये देखिए जो एक चीज़ मेरे माइंड में आई वो मैंने कहा आपके लिए जो भी दोस्ती मायने रखती है, आप पहले अपने Partner के साथ उस तरीके का कनेक्शन चाह रहे हैं। और यहाँ पे देखिए टेन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है आपको ऐसा लग सकता है कि भाई अब मुझे प्रेशर नहीं लेना, अब मुझे खाम खा की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर नहीं लेनी है।
अब मुझे अपने आप को बर्डन नहीं करना, अपने आप को परेशान नहीं करना। और इसीलिए शायद you know ये चीज़ आप खुद से डिसाइड कर रहे हैं कि एक दोस्ती वाला कनेक्शन सबसे पहले होना चाहिए, प्यार मोहब्बत से भी पहले। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत एक प्रेशर महसूस करें, क्योंकि देखिए ये कार्ड रिवर्स है तो इन्हीं एनर्जीज़ में बैलेंस नहीं है। फिर से कहूँगी कुछ के लिए हो सकता है आप अपने आप को ऑफलोड करना चाह रहे हैं, पीछे प्रेशर महसूस कर रहे थे उसको आप ख़त्म करना चाह रहे हैं और पहले दोस्ती मेंटेन करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत प्रेशर महसूस करें, इसलिए आपको ऐसे लग रहा है कि भाई सबसे पहले तो एक फ्रेंडशिप वाला कनेक्शन हो, एक अच्छी दोस्ती हो। और you know and September के लिए anxiety and five of swords के कार्ड्स कहते हैं कि जो भी you know आप कर रहे हैं, चाह रहे हैं, कहीं एंड सितंबर में आप थोड़ा सा एंग्शियस फील कर सकते हैं, रेस्टलेसनेस फील कर सकते हैं। आपको ऐसा लग सकता है कि भाई जो भी हो रहा है वो फेयर नहीं हो रहा है, आप ये डिज़र्व नहीं करते थे किसी तरीके से, या तो Partner की तरफ से एक मैनिपुलेशन आप महसूस कर रहे हैं, या फिर सर्कमस्टांसेस सिचुएशन ऐसी है जहाँ पे आपको लग रहा है कि भाई चीज़ें आपके साथ फेयर नहीं हो रही हैं, अनफेयर हो रही हैं, किसी तरीके का किसी भी लेवल पे एक इनजस्टिस आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और फिर से कहूँगी इसी को ही लेकर एक फियर, इनसिक्योरिटी, रेस्टलेसनेस, एंग्जाइटी आप महसूस कर सकते हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे पॉज, हाई प्रीस्टेस के कार्ड्स कहते हैं कि वो थोड़ा सा, अगेन मैं कहूँगी पॉज लेना चाह रहे हैं। पॉज का मतलब ब्रेकअप नहीं होता है, पॉज का मतलब होता है भाई थोड़ा सा रुक के अच्छे से चीज़ों को समझ लो। और जब पॉज लिया होता है तो जाहिर सी बात है उस तरीके का एक्शन, इनिशिएटिव्स नहीं लेते हैं। और ऐसा ही आपके Partner के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है। वो शायद इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं, जल्दबाजी में कोई डिसीजन नहीं लेना चाह रहे हैं, बहुत वाइजली चीज़ों को अच्छे से समझ के ही आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और थोड़ा सा इसीलिए वो विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं, बैक सीट लेते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है कि थोड़ी सी सीक्रेसी भी मेंटेन कर रहे हैं, खुल के अपनी फीलिंग्स, इमोशंस, लव आपके साथ नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं, या फिर आपको ऐसा लग सकता है वर्गोस कोई तो चीज़ है जो आपसे छुपा रहे हैं। एक फिर से मैं कहूँगी ट्रांसपेरेंसी नहीं मेंटेन कर रहे हैं। और देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि उनके मन में प्यार नहीं है, उनके मन में आपके लिए लव नहीं है। यहाँ पर एस ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि उनके मन में बहुत प्यार है, बहुत लव है, फीलिंग है, लेकिन वो शो नहीं कर रहे हैं, वो एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं। और ट्रैवल का कार्ड कहता है लिटरली हो सकता है या तो वो सितंबर स्टार्टिंग में या सितंबर मंथ में ट्रैवल कर रहे हैं, या फिर वो आगे बढ़ना चाह रहे हैं अपनी लाइफ में। कुछ के लिए हो सकता है आपके साथ आगे बढ़ना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है इस Relationship को किसी लेवल पे ख़त्म करके अकेले आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और देखिए सेकंड चीज़ के ऑप्शन चांसेस ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं। और मैं ये नहीं कहूँगी कि ऐसा हो रहा है, देखिए ये जनरल रीडिंग है, हम स्पेसिफिकली नहीं बोल सकते कि हाँ भाई आपके Partner मूव ऑन कर रहे हैं इस Relationship से। अगर वो थॉट लेवल पे भी ऐसा सोच रहे हैं, उनके मन में एक सोच भी चल रही है तो भी ऐसे कार्ड्स आ जाते हैं। तो हो सकता है कि you know इस तरीके की एनर्जीज में स्पेशली वो September मंथ में रह रहे हैं, जहाँ पे उनको ऐसे लग रहा है कि भाई छोड़ो, जाने दो। और कभी-कभी होता है ना Partner के साथ जब थोड़े से डिफरेंसेस होते हैं तो कभी हम ऐसी बातें कर रहे होते हैं या कभी वो ऐसी बातें कर रहे होते हैं, अरे आगे तक नहीं चलेगा, लॉन्ग टर्म पॉसिबल नहीं है, चलो भाई छोड़ते हैं। तो इस तरीके की बातें आपके Partner की तरफ से September मंथ में रह सकती हैं। Again I am not saying कि भाई ब्रेकअप हो रहा है, इक्का दुक्का के लिए हो सकता है, बट ओवरऑल के लिए कहीं इस एनर्जी में Partner रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे ten of swords and irreconcilable के कार्ड भी इसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म कर रहे हैं कि एंड September में बहुत स्ट्रांगली उनको ऐसे लग सकता है कि भाई कुछ चीज़ें हैं जिनको एंड करने की ज़रूरत है इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाने के लिए। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि वर्गोज आपके Partner को ऐसा लग रहा है कि भाई Relationship को ही एंड कर दो, जो चीज़ें खराब हो गई, जो इश्यूज हो गए, वो शायद कभी भी अब सॉल्व नहीं हो पाएंगे, शायद वो कभी भी ठीक नहीं हो पाएंगे, ऐसा आपके Partner सोचते हुए दिख रहे हैं। फिर से क्लियर कर दूं, एंड September में उनको ऐसा लग सकता है कि भाई आप लोगों के बीच में कुछ इश्यूज मसले हो गए हैं और वो अपने मन से दिल से नहीं निकाल पा रहे हैं। उनको बहुत स्ट्रांगली लग रहा है कि भाई ये जो अब नुकसान हो गया, ये जो इश्यूज मसले हो गए, ये शायद कभी भी नहीं ठीक हो पाएंगे और इसीलिए थोड़ा सा बैक स्टेप ले रहे हैं, बैक सीट ले रहे हैं, इसीलिए विड्रॉ कर रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि इसका मतलब ये नहीं है कि उनके मन में प्यार नहीं है, काफ़ी एक लव, प्यार, मोहब्बत आपके लिए महसूस कर रहे हैं, लेकिन आपको जाहिर नहीं होने दे रहे हैं। और अब देखते हैं कि September मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए September स्टार्टिंग बहुत ग्रेट नहीं जाती हुई दिख रही है। यहाँ पे घोस्टेड का कार्ड कहता है कि आप दोनों ही अपने अपने लेवल पे गायब होते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए जिस लेवल पे आपका Relationship है उस लेवल से ये चीज़ें रहेंगी। अगर you know आपकी बहुत कम थोड़ी बहुत बात होती थी तो हो सकता है आप लोगों के बीच में बिल्कुल भी बात ना हो, और अगर आप लोगों की रोज़ बात होती थी तो उससे काफ़ी कम बातचीत होती हुई दिख रही है। जैसे होता है ना कि हम अपने फ्रेंड को जिससे हमारी जितनी भी बात होती है उससे बहुत कम बात होती है, तो हम बोलते हैं ना कि भाई आप तो गायब ही हो गए हो, दिख ही नहीं रहे हो, तो बोलते हैं अरे अभी तो परसों बात करी थी। तो हमारा मतलब ये होता है इस चीज़ से कि भाई जितनी फ्रीक्वेंटली बातचीत होती है उतनी फ्रीक्वेंटली नहीं हो रही। तो इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी एक माइनर कॉन्फ्लिक्ट, माइनर इरिटेशन रह रही है और बातचीत नहीं हो रही है। लेकिन आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक दूसरे जन को पूरी तरीके से सोशल मीडिया पे स्टॉक कर रहे हैं, पूरी खबर रख रहे हैं, उनकी लाइफ में क्या चल रहा है उसको लेकर एक जासूसी भी करते हुए दिख रहे हैं और थोड़ा सा कम्युनिकेशन ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक का रह सकता है। हालांकि देखिए आपके कार्ड्स में देखूं अगर वर्गोस तो आप तो बहुत कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़ना चाह रहे हैं, लेकिन आपके Partner की तरफ से मुझे ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है कि वो बैक सीट ले रहे हैं, वो विड्रॉ कर रहे हैं, उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। और ये जनरल रीडिंग है तो वाइस वर्सा भी हो सकता है।
एंड कहीं मिड अगस्त में, सॉरी मिड सितंबर में यहाँ पर एम्प्रेस का कार्ड कहता है कि आप दोनों एक दूसरे से कनेक्ट कर सकते हैं, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर सकते हैं, बहुत एक लव केयर एक दूसरे की किसी भी लेवल पे कर सकते हैं। और कंटेनमेंट का कार्ड कहता है शायद you know चीज़ों को रिजॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई जो है उसी में ही एक सेटिस्फेक्शन ढूंढ लो या फिर बहुत ज़्यादा हाई एक्सपेक्टेशंस मत रखो, थोड़ा सा एक कंटेंटमेंट सेटिस्फेक्शन एक दूसरे के लिए रखो, इस Relationship के लिए रखो। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं और इसी एनर्जी से कहीं एक you know चीज़ों को ठीक करने की भी कोशिश रह सकती है, क्योंकि यहाँ पर एम्प्रेस का कार्ड है। या तो जो फीमेल है इस Relationship में उनकी तरफ से ज़्यादा एफर्ट रहता हुआ दिख रहा है, या फिर आप लोगों की लाइफ में कोई कॉमन फीमेल है या आप दोनों की इंडिविजुअल लाइफ्स में कोई फीमेल है, उनका रोल ज़्यादा रह सकता है। और अगर ऐसा नहीं है तो एक लव केयर कहीं मिड सितंबर में आप दोनों के बीच में रहती हुई दिख रही है। एंड कहीं एंड सितंबर के लिए सेवन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है जो भी चीज़ें बॉदर कर रही थी या जिन भी चीज़ों की वजह से Relationship में इश्यूज हो रहे थे, मसले हो रहे थे, जो भी डिस्ट्रैक्शंस थी, उनको साइड में रखते हुए आप लोग शायद एक दूसरे के साथ क्लियर कर रहे हैं कि भाई क्या चीज़ें हैं जिनको अहमियत देनी है, क्या चीज़ें हैं जिनको प्रायोरिटाइज़ करनी है, और क्लैरिटी के साथ जो भी डिसीजन चॉइसेस लेने की ज़रूरत है वो डिसीजन और चॉइसेस भी ले रहे हैं। अगर पीछे सोच बहुत रहे थे किसी चीज़ को लेकर लेकिन एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे थे, तो ये भी चीज़ दूसरे जन से क्लियर करते हुए दिख रहे हैं कि भाई थोड़ा सा इस Relationship को या you know दूसरे जन को प्रायोरिटाइज करना है। और कहीं फिर से मैं कहूँगी क्लैरिटी लाते हुए दिख रहे हैं, जो कन्फ्यूजन थी उसको कहीं ख़त्म करते हुए दिख रहे हैं, ख़त्म करने की कोशिश रहती हुई दिख रही है। तो सरफेस लेवल पे फिर से मैं कहूँगी एंड सितंबर में किसी तरीके से एक चीज़ों को बेहतर करने की कोशिश तो है, लेकिन मन ही मन आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक काफ़ी प्रेशर, काफ़ी टेंशन महसूस कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे कोई ऐसा बहुत ख़राब चीज़ स्पेसिफिकली सितंबर मंथ में नहीं होती हुई दिख रही है। हाँ, सितंबर स्टार्टिंग के लिए घोस्टेड का कार्ड था, वो सुनने में बड़ा एक भयानक लगता है, लेकिन मिड सितंबर के लिए एम्प्रेस का कार्ड है, तो अगर स्टार्टिंग में कुछ इश्यूज हैं तो मिड सितंबर में ठीक भी होते हुए दिख रहे हैं। और इस हिसाब से देखें तो वेट डाउन का कार्ड कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं होने की बात करता है, लेकिन फिर से कहूँगी जनरल रीडिंग है, इक्का दुक्का के लिए ऐसा हो भी सकता है, स्पेशली अगर आपके Relationship में बहुत टाइम से बहुत प्रॉब्लम्स चल रही हैं, आप दोनों में से कोई एक बिल्कुल ही ख़त्म करना चाह रहे हैं Relationship, तो हो सकता है कि भाई सितंबर मंथ में या एंड सितंबर में ख़त्म हो जाए और ज़्यादा आपके Partner की तरफ से रहेंगी, लेकिन आपकी तरफ से भी रह सकता है। फिर से मैं क्लियर कर दूं, अगर Relationship में बहुत टाइम से इश्यूज, मसले, प्रॉब्लम्स चल रहे हैं तो, अगर ऐसा नहीं है तो मिक्स सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, स्टार्टिंग इतनी ठीक नहीं है, या फिर मैं कहूँगी कुछ टाइम होगा सितंबर का जहाँ पे चीज़ें काफ़ी ख़राब हैं, फिर कुछ टाइम होगा जो बहुत ही अच्छा होगा। मैं इसलिए स्पेसिफिकली टाइमिंग नहीं मेंशन कर रही हूँ क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, तो थोड़ा सा टाइमिंग भी वेरी कर सकता है। और कहीं क्लैरिटी लाने की कोशिश है, चीज़ों को बेहतर करने की कोशिश है, लेकिन साथ ही साथ अगर पीछे थोड़े से मसले हुए हो ना तो चीज़ें ठीक भी हो रही होती है ना, तो हमारा एक अंदर से ड-, जो डर होता है ना वो नहीं जा पाता है और हम थोड़ा सा परेशान होते हैं या फिर एक स्ट्रेस टेंशन महसूस करते हैं। तो वो वाला एक स्ट्रेस स्पेसिफिकली उनके लिए रहेगा जिनका Relationship ठीक चल रहा है, कोई मेजर इश्यूज़ नहीं है, छोटी मोटी प्रॉब्लम्स हैं। और फिर से कहूँगी जिनके में बहुत टाइम से प्रॉब्लम्स चल रही हैं उनके लिए फिर एंड सितंबर या सितंबर मंथ बहुत ग्रेट नहीं जाएगा। हालांकि कुछ बीच में टाइम ज़रूर रहेगा जहाँ पे बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज भी आप दोनों के बीच में रहेंगी। तो ये था वर्गोज़ आप लोगों के लिए सितंबर 2024 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।